CBI ने पिछले आठ सालों में 2014 से लेकर 2022 अंध तक जितने मुकदमें दर्ज करें उसमें से 95 प्रतिशत मुकदमें विपक्षी दल और विपक्षी दल के नेताओं पे दर्ज करें मनिश चोधिया के गिरफतार होने के बाद से आप पार्टी अटेकिंग मूड में हैं उसी को लेकर आज आप नेता रागव चड़ा द्वारा प्रेस कॉनफरेंस कर बीजेप और केंद्रे जाच एजनसियों पर सवाल पड़े करे गए रागव चड़ा ने प्रेस कॉनफरेंस कर कहा कि अगर मनिश चोधिया और दूसरे नेता अपनी पार्टी छोड़ कर बीजेप जोइन कर ले तो उनके खिलाफ चल रहे सारे मुकर में बंद हो जाएंगे साथी रागव चड़ा ने सीबगाई पर यह भी इलजाम लगाया कि मनिश चोधिया को कल कोट से बेल ना मिले इसके लिए उन्होंने कल अपना वकिल कोट में बेजा ही नहीं रागा चड़ा ने कहा कि मनीश शुषोरिया के साथ आज नेतिक डिएश के चलते ये सब हो रहा है आईए आपको सुनाते हैं रागा चड़ा ने प्रेस कॉंसेंस में क्या करता भारती जनता पार्टी एक ऐसी वाशिंग मशीन है जो बिना डिटर्जेंट पाउडर के ही दमदार सफाई देती एक तरफ से कथा ततित ब्रस्टाचारी डालो और दूसरी तरफ से क्लीन चिट निकलती है ये बीजेपी आज एक वाशिंग मशीन बन गई है एक तरफ मनीश सोधिया जी का उधारन है जिन पर अगस्ट 2022 में CBIED ने मुकदमे दर्ज करे अगस्ट 2022 से लेकर आज मार्च 2023 तक मनीश सोधिया जी के घर पर रेट करी उनके पैतरे गाउं पर रेट करी उनकी जितनी संपत्ती है वो सारी खंगाल ली उनके बैंक अकाउंक चेक किये उनके बैंक के लॉकर चेक करे उनकी घर परिवार के जितने जेवरा थे चेक करे एक नया पैसा जिम्मेदारी से कह रहा हूं एक नया पैसा भारतिय जनता पाटी के एजेंसियों को नहीं मिला लेकिन फिर भी आज मनीश से सोधिया जी को राजनेते कारणों के चलते ED और CBI ने पकड़के जेल में बंद कर दी और दूसरी ओर भारतिय जनता पाटी के खुद के करनाटक के विधायक आज से कुछी दिन पहले एक रेट में उनके घर पे आठ करोड रुपे नकद कैश मिला अनकाउंटेड इल गौटन इल्लीगल वेल्थ वर्थ एट करोर रुपीज वाज रिकवर्ड क्या उनकी गिरफतारी हुई? कोई गिरफतारी नहीं क्या उन्हें जांच में बुलाया गया? कोई जांच में नहीं बुलाया गया और कोट से इन एजेंसियों ने अपने ही बीजेपी के मले को बेल तक दिलवादी एंटिसिपेटरी बेल दिलवादी क्रिमिनल जस्सिस सिस्टम का एक लौता ऐसा उधारन है कि कैश की रिकवरी होने के बाद रंगे हातों पकड़े जाने के बाद आठ करोड रुपे की नकद राशी के साथ पकड़े जाने के बाद उस इनसान को जेल में नहीं बंद किया जाता उसे E.D. और C.B.I. कोट से बेल दिलवाती है उसके बाद उसका खूब स्वागत होता है हजारों लोगों की जन समर्थन रैली करवा कर जलूस निकाल कर रोडशो निकाल कर उस शक्स का अभिनंदन किया जाता है जो C.B.I. कोट में हम लोगों ने देखा कि C.B.I. ने कारवाई ना हो बेल की कारवाई आगे ना पड़े मनीज सिसोधिया जी को बेल ना मिले इसके चलते अपने वकील को ही पेश नहीं किया यह साफ तोर पे यह दिखाता है कि यह एजनसियां भारतिय जनता पार्टिय के इशारों पे जो प्रोसेस ओफ लॉव है उसे अब्यूस करना लग गई दिस इस दे क्लासिक टेक्स्ट बुक कि बेल ना मिले इसके लिए वकीली पेश ना करेगा वकील पेश होगा नहीं वहस होगी नहीं कोट कारवाई करेगा नहीं तारीक पर तारीक पड़ेगी और जो शक्स है जिसे जेल में बंद किया है वो जेल में सड़ता है CBI ने पिछले आठ सालों में 2014 से लेकर 2022 अंथ तक जितने मुकदमे दर्ज करे उसमें से 95 प्रतिशत मुकदमे विपक्षी दल और विपक्षी दल के नेताओं पे दर्ज करे 95% of the corruption cases alleged corruption cases registered by the Central Bureau of Investigation since 2014 to 2022 have been cases against members of non-BJP political parties members of the opposition ये CBI की कारेशहली इन एजंसियों का ऐसा राजनेतिक प्रेयोग तो आजाद भारत के तिहास में आज तक नहीं है और मकसद एक है कि इस देश को विपक्ष मुक्त कर दो इंडिया को ओपोजिशन लेस कर दो और भारत के लोगतंत्र को एक तंत्र में बदल दो तब्दील कर दो कनवर्ट डिमोक्रसी इंटो अटोक्रसी एक ही लक्षे है कि भारत देश में एक ही पार्टी हो और एक ही नेता और कोई गैर भाजपा पार्टी या गैर भाजपा नेता इस देश में सर उठाने की भी हिम्मत ना करे एक एक नेता को पकड़ पकड़ के जेल में डालो जेल में डालो पार्टीओं की दुकानों पर पार्टीओं की राजनेतिक जो कारे शैली है जो उनकी election नड़ने की शमताएं हैं जैसे party चलती है उस सब को खतम करो बरबाद करो और एक ही party इस देश में बचे भारतिय जनता party ये लोगतंत्र को एक तंत्र में बदलने की तब्दील करने की भारतिय जनता party की कोशिश चल रही है जहां आप party उनके नेताओ पर हो रहे कारवाई को लेकर सीविया और एडी पर निशाना साथ रहे हैं वही बिहार में भी जेडी और आजडी भी सीविया और एडी को पालतो तोता कहे करके इंगली जाच अजनसियों की जग हैं बीजेपी की जाच अजनसिया बोल रहे हैं आप इस खबर के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्शन में बताएं साथ ही ब्रमभासी न्यूज को सब्सक्राइब और शेयर भी जरूर करें